तो देखो बच्चो आज हम लोग फिजिक्स में बहुत ही इस पेशल टॉपिक पढ़ने वाले हैं तो ध्यान से समझना देखो आज के टॉपिक का जो नाम है वह है बच्चो डिफ्रैक्शन डिफ्रैक्शन क्या होता है इसे समझने के लिए थोड़ा एक एकस्पेरिमेंट को समझो देखो एक बच्चा यहाँ वाल है और यहाँ एक वाल है यहाँ पे एक सूर्स ओप साउंड है और यहाँ सुनने वाला है यहाँ साउंड को उत्पन करने वाला और यहाँ सुनने वाल यहां बीच में कोई भी डाइरेक्ट यह दिवाल बना हुआ है यह दोने दुसरा को देख नहीं पा रहा है लेकिन जो साउंड इमीट होगा बेव जो इमीट होगा हाइगेंस बताय थें कि कोई भी कोई भी सोर्स जो होता है वह स्पेरिकल बेव फ्रंट के रूप में सुन लेगा मान लो बच्चों कि अगर यहां से कार आ रहा है कार है यह और कार इधर से चल के आ रहा है और यहां पर हम लोग खड़े हैं तो कार का जो होरन है कार का जो होरन आएगा वह हम लोग यहां से आके सुन लेंगे क्योंकि यहां बेंड करके इसको सुना देगा तो कोई भी बेव चलता है और उस बेव के रास्ता में अगर कोई आजाता है तो यह जो बेव है वह हुआ अपने पाथ से थोड़ा गुण जाता है और मुण ने का बेनदूंगे ओम बेव की घटना को ही हम लोग defraction कंते हैं तो Bending और डिक ठीक्रेक्शन के कारण ही हम लोग दिवाल के इस साइट से उस साइट भी सुन लेते हैं ठाइक्षन का कौंसेट बहुत ही साधारन है और concept क्या है बच्चो कि कोई भी diffraction, diffraction क्या है समझना कि diffraction जो होता है बेब का तो पहने सोचा गया कि sound बेब का तो sound बेब का diffraction हमें physically दिखता है जब कि light बेब का diffraction हमें observation में नहीं आता है तो क्या कारण है? diffraction होता है बेब का और बेब तो sound बी बेब है और light बी बेब है तो क्या light का diffraction होता है और अगर light का diffraction होता है तो हम यहाँ से इस person को देख नहीं पाते हैं जब कि सुन पाते हैं और बताया गया कि सुनने का भाई रीजन यहा है डिफ्रेक्शन तो डिफ्रेक्शन लाइड वेव में होगा तो होगा तो कैसे होगा और क्यों नहीं हम देख पाए इसके रीजन को आज की क्लास में हम लोग कम्प्लिट्ली पढ़ लेंगे मतलब की अभी कहने का मतलब है कि दिवाल के उस साइड के परसन को हम सुन पाते हैं डिफ्रेक्शन के कारण की और देख नहीं पा रहे है तो लाइक का भी डिफ्रेक्शन हो रहा है लें नहीं देख पा रहे है तो कुछ न कुछ तो कारण होगा उस कारण को हमें समझना है तो उसका पाथ हम लोग स्ट्रेट लाइन देते हैं लेकिन बाद में बताया गया अलग-अलग साइंटिस्ट बताए कि लाइट जो है पाठकी नेचर का नहीं है बेव नेचर का है और बेव नेचर में हुआ एक और खेलो मिना सो करता है जिसे डिफ्रेक्शन करते हैं और डि पढ़ता है किसी ऑप्स्टकल पर और पर पढ़ने के बाद ऊसके बेंडिंग होना इसका बेंड्ड होना वेंड होने की फेनोमेना को ही हम लोग क्या बोलते बच्यों डिफ्रेक्शन काते हैं तो डिफ्रेक्शन क्या है इसको समझाते है नहीं एतने तो देखो थोड़ा थोड़ा अब्जर्वेशन से हम पूरे चीजों को तुम्हें समझाते हैं देखो वैसे तो डिफ्रेक्शन का डिफिनीशन तो इजी है डिफ्रेक्शन का डिफिनीशन इत्ते है कि वें लैइट बेव इनकाउंटर्स ओन अब्स्टकल अब्सटक्ल साथ एज होना पर तीखाफ पोना पर या讲 स्टकल पर लाइट बेव पड़ता है दिर लाइट बेव गेट से बंड गेट से बंड बेन करता है and geometrical shadow of obstacle changes. जो shadow बनता है, obstacle का, वा चेंज करता है. इस फेनोमेना, इस फेनोमेना, इस फेनोमेना ओफ लाइट, इस कॉल्ड डिफरेक्शन, तो डिफरेक्शन क्या है बक्चो, कोई भी बेब, कोई भी बेब, मूरता है, और मूर कर, जो मेट्रिकल सैडो जो है, उसको बदल देता है, और इसी घटना को हम डिफरेक्शन करते है और इस concept को आगे बढ़ाने के लिए हम लोग चीजों को बता रहे हैं बच्चों जब light wave किसी obstacle पर पड़ेगा, sharp age पर पड़ेगा तो light wave bend कर जाएगा और geometrical shadow और obstacle का जो है वाद change कर जाएगा इस phenomenon को ही हम diffraction करते हैं आगे बात बता रहे हैं धियान पूरगक समझो कि diffraction के मदद diffraction क्या है तो wave का मुरणा जब wave किसी sharp age अगे बदका पड़ेगा तो diffraction को हम लोग इव को मूरणा कौहीं हम लोग diffraction करते हैं धियान पूरगक समझो देखो बच्यों के लिए कुछ observation को पड़ते हैं ध्यान से समझना देखो अगर मान लो एक छोटा सा स्लीट है और यहां पे अगर हम स्क्रीन रखें यहां से अगर लाइट जाता तो लाइट जाता तो पहले पूराना टाइम में अगर जब हम मानते थे कि लाइट जु है सिर्फ ए श्ट्रेट लाइट में चलता है तो इतना दूर तक हमें bright region प्राथ होता इतना दूर तक हमें light रीजल प्रात होता लेकिन देखा क्या लिया तो अगर एर्पिकल सेड़ों को चेंज कर गया लए यहां यहां तक पहुची गया यहां यहां तक ब्राइट स्पोट बनी गया ब्राइट स्पोट कुछ दूर तक बनी गया इसी घटना को हम डिफ्रेक्शन करते हैं इसके बारे में बताया गया कि लाइट जो है वो इस तरह से करने के कारण यह जो में Trigal करते हैं तो सीधा ना चलकर और जोमेट्रिकल सेडों को डिश्टर्ब कर गये थोड़े सार्प एज पर मुड़ गये इसी घटना को हम डिफ्रैक्शन कहते हैं अब इसमें आगे हम देखते हैं बच्चों एक सार्प एज है यह एक सार्प एज है कोना है लाइट इधर से बावू लाइट सोर्स आ रहा है इधर हम लिए तो लाइट सोर्स अगर इधर से आता तो इसका यह इतना उन्मेटिकल सेडौ को डार्क सेडौ रीजन बनाता और अडौ रीजन लेकिन क्या हुआ एक्शुछली मने रहेलिकी इसका अंदर झूझ गया इतना तक लाहम हमारा पहुँच है तो कहने का मतलब है इधर जब हम source of light रखें source of light रखें तो वह sharp edge पर light जो होगा मूड गया और मूडने के कारण जो geometrical shadow इतना था अब इतना रह गया तो geometrical shadow जो है वह change कर गया इसी घटना को हम diffraction करते हैं इधर illuminated रहा गया illuminated और इधर dark shadow region मन dark shadow region और dark shadow region जो पहने बनना चाहिए था इतना वह नव बनके इतना बना यानि कि dark shadow region change कर गया diffraction देखाना है और dark shadow region और illuminated region के बीच में dark shadow region और illuminated region के बीच में कोई sharp gap नहीं हुआ वहाँ पर bright dark bright dark bright dark bright dark इस तरह बनने लगे इससे हम diffraction pattern नहीं कहें आन से समझने हैं क्या कीया गया एक circular aperture लिए देखा गया एक circular aperture लिए गया circular aperture से इधर से light entry कराया गया और यहाँ जो इस screen था उस पर इस aperture का दिखा गया तो अबकर छोटा सा था तो उस छोटा aperture का यहां पर छोटा सा light बनना चाहिए था अगर light Ray takiej optics होता, तो light सीधा תा मैं चलता है, लेकिन यहां से जब light आये, तो light ते वेज़ है, तो जो geometrical hide हो रहेगा उसको change करके, थोड़ा यहां बढ़ा गोला बना द concurrent, और बढ़ा गोला बना कर, इसके बाद जो है, इधर जो है, dark side origin बदल गया, तो यहां पर ring बनाने लगे काएट inward बनने लगा काला उजला रिण मनें ब्रार डार्क स्पोर्ट का रिण बनने लगा यही सब डिफ्रैक्शन पैटर्न होता है आजके समझ में आजा तो पहले डिफ्रैक्शन का लाइट के लिए हम बॉपजर्वेशन देख रहें तो दिप्रेक्शन होने लिए बहुत सा ये ऑबजर्वेशन करने के बाद हम देखेए कि जब छोटा स्लीट ले हैं तो जदा डिप्रेक्शन हुआ जब स्लीट का वीड्ट बढ़ाते कह सो कम हो गया और slit का width बढ़ा दिये तो और diffraction कम हो गया और बढ़ा दिये तो और diffraction कम हो गया तो इन सब observation से हमें यह पता चला कि diffraction slit के width पर depend करता है और बाद में बताया गया कि light का diffraction देखने लाइख, अब्स्टाकल साइज इसलिए बहुत छोटा है इसलिए बहुत छोटा अब्स्टाकल साइज पर ही मेरा डिप्रेक्शन पैटर्न हम लाइट का अब्जर्व कर सकते हैं, जबकि sound का prevalent बड़ा होता है इसलिए उसे हम लोग हमेशा observe कर लेते हैं इन observation को समझो बच्चो फिर से कि यहां पर यह एक opaque body है यहां sharp edge है धर से light जब entry किया तो इतना दूर तक dark shadow region बनना चाहिए यहां diffraction होता है light sharp edge पर wind करता है और dark shadow region को घटा देता है एक diffraction pattern में होता क्या है कि जब light पढ़ता है कि इस sharp edge पर या छोटा object पर तो dark shadow region के अंदर घुज जाता है जिसमें intensity बदलते रहता है इसे बच्चो नोट कर लोगे फिर से हम diffraction पर बात करते हैं जब हम interference पढ़ाएं तो हम तुम लोगों को बताएं कि जब light waves किसी sharp object पर पढ़ता है या छोटे object पर पढ़ेगा एक कोना पर पढ़ेगा तो वह बिंड करेगा और geometrical shadow object का बदल जाएगा इसी घटना को हम diffraction करते हैं diffraction observe होता है जब size of object wavelength of light के compare में हो wavelength of light बहुत छोटा होता है इसलिए generally diffraction pattern sound light में हम observe नहीं कर पाते हैं जबकि wavelength of light wavelength of sound बड़ा होता है उसके लिए age मिल जाता है इसलिए diffraction observe हो जाता है यहां ध्यान दो कि generally हम diffraction of sound देख पाते हैं जबकि diffraction of light हम नहीं देख पाते हैं तो यह बहुत important बात है लाइट अगर straight path में चलता तो बस इतना दूर तक बनाता निम बना दिया इतना दूरता यहीं diffraction हुगा ऐसा क्यों हुगा तो लाइट बावु हाइगेंस क्या बतायते हैं कि कोई भी यहां पे एक source of light होगा तो वह स्टेकल वेव लेट क्रियेट्स करेगा और वह स्टेकल वेव लेट से लाइट इधर-इधर तक पोईच जाएगा समझे ना बद्चो तो लाइड यहां यहां तक ना जाके इधर इधर तक भी light ओच गया जिस से dark shadow region जो है बदल गया तो defraction में dark shadow region जो है बदल जाता है या सभी points बाभू note करोगे अब इसमें हम लोग आगे concept को बताते हैं जान से समझना देखो defraction है defraction by single sleep defraction by single sleep इसी को हम लोग horn hopper defraction करते हैं horn hoppers defraction scientist का नाम है इनसे पहले ट्रेशनेर defraction ही है syllabus में नहीं है बच्चो horn hopper defraction ही हमें पढ़ना है इसे ध्यान से बढ़िया से समझना इसमें क्या है एक slit है एक slit है खोल है यहाँ पर प्लीन वेब फ्रांट्स प्लीन वेब फ्रांट्स आ रहे हैं स्वीट पर पढ़ रहे हैं स्वीट के सेंट्रल क्वाइट से यहाँ पर हम इस्क्रीन ले लिए यहाँ पर हम स्क्रीन ले लिए ठीक है यहाँ पर इसे आप इस पॉइंट को इस पॉइंट को भी मानते हैं तो रे यहाँ पर गया यहाँ पर यहाँ पर जो समझना तो जब बेलेटर तो से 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 लाइक ब्रेक्सा आ रहे हैं और अगर शाटन से से लाइट सोर्स आते हैं तो उसे प्रेशनल डिफ्रेक्शन कहते हैं तो बहुत दूर से इंफिनिटी से लाइट वेप्स आ रहे हैं और सिंगल स्लीट पर यहां पर इंसिडेंट कर रहे हैं तो सिंगल से सिंगल स्लिट पर इंसीडेंट किए हैं तो यहां पर हम गॉन्वेक्स लेंस लगा दिये और वह ओन्वेक्स लेंस सभी वेप्स को प्रोपार्टी तो तुम जानते ही हो सबी बेपो लाकर इसके फोकस पर कनवर्ज करा देता है या जो इसक्रीम बनाये गया है इसके फोकस पर ही बनाये गया है थिन यहां पर स्लीट्स होंगे इसो और यहां पर पढ़ंते के लिए फिर प्रोपाजेशन के लिए फिर लोट करते यह वेव्लिट करेंगान तो फॉइंट पे जितना पात्योति वाल किया है पात्यात्व वाल किया है पुरन दिफ्रेंस यहां पेán जीरो है तो धृएंदो बच्चो यह मुदा फ्रॉंटs if plane wavefronts incident on slit which converges at screen by converging lens. बच्चों द्यान पुर्बक समझ नहीं अट सेंटर ओफ स्क्रीन सेंटर ओफ स्क्रीन स्क्रीन सेंटर ओफ स्क्रीन पर यहां पर path difference, path difference by each, path difference by each wavefronts, each wavelets created by, created by particles of wavefront, wavefront is zero. hence, central maxima is obtained at center of screen, center of screen, देखो बात समझो बातो, plane wavefronts आकर पड़ते हैं, plane wavefronts आकर incident करते हैं, single sleeper, उस single sleeper जब light source entry करता है, तो उस wavefronts में बहुत सारे, बहुत सारे particles होते हैं, जो secondary source का बेवार करते हैं, और सभी further propagate करते हैं, further propagation के लिए, हर एक का path difference यहां के लिए zero होता है, और path difference zero होगा, तो हम maxima मिलेगा, इसलिए screen के center पर हमें maxima प्रात होता है, जो बहुत ही important concept है बच्चो, एक single sleep था, यहां पे plane wavefronts आकर single sleeper पर पड़ते हैं, यह convex lens लगा कि उन सभी का सभी rage को तुम बढ़े होगे, plane wavefronts के आगे अगर convex lens लगाते हो, तो सभी जाकर focus पर converge करते हैं, तो सभी जाकर focus पर converge कर गया है, जो कि focus पर ही focal plane पर ही screen था, तो screen पर central maxima बना, अब maxima या minima क्यों बनता है, इसके लिए कहानी आए बाभू, कि बहुत सारे waves, बहुत सारे waves, super impulse करते हैं, तो maxima या minima बनाते हैं, maxima बनने का condition होता है, कि जब path difference 0 होगा, तो maxima बनेगा, यहाँ पर बहुत सारे waves, आकर super impulse करके, ओ point पर, ओ बतलब center of screen पर maxima का निर्मान करते हैं, यहाँ पर बहुत important concept है, बच्चोई से लिखते जाना है, कि अगर interference में दो light waves आपस में super impulse करके, maxima minima का निर्मान करते हैं, और diffraction में infinite source, infinite light waves आपस में मिलकर maxima minima का निर्मान कर रहे हैं, क्योंकि एक wave fronts में, एक wave fronts में बहुत सारे waves है, बहुत सारे secondary waves है, और इससे wave निकल रहा है, सबसे wave निकल कर, जाकर मिलकर path difference यहाँ 0 दे रहा है, और path difference 0 दे गा तो यहाँ पर, क्या बन जाएगा बच्चो, maxima, अब आगे PC में आगे बात को समझना है, देखो, फिर से single slit S है, ठीक है, single slit यहाँ center of screen पर, मेरा maxima का निर्मान हो गया बच्चो, इधर plane wave fronts आ रहे हैं, diffraction होने के लिए, जो slit width है, वह wavelength के compare में होना चाहिए, ऐसा देखा गया, कि जैसे width of slit बढ़ाते गया, diffraction कम होते गया, और ऐसा देखा गया, कि diffraction light का तभी होता है, किसी wave का diffraction तभी observe किया जा सकता है, जब obstacle size या width of slit जो है, वह wavelength के compare में है, यानि diffraction दो चीजों पर depend किया, एक तो size of obstacles, size of aperture और दूसरा wavelength of light, तो यहां पर ध्यान दो बच्चों कि यहां पर अगर light कुछ यहां से, यहां पर point हम लोग लेते है, यहों को समझना है बच्चों, ODS पर light पहुंचाने के लिए, ODS पर light पहुंचाने के लिए, किसे focal plane में ही होगा याँ, ODS पर light पहुंचा दो, चीक है, ODS पर light पहुंच गया, ODS पर light पहुंचा तो क्या होगा, इसे हम लोग माल लेते हैं A, इसे B और इसे C, O पे तो हम जान गए हैं कि हमें maxima मिना, अब हम minima का position खोज रहे हैं, कि minima हमें प्रात कहां होगा, तो ध्यान को बच्चों, ठीटा यहां से angle माली यह ठीटा, इसके बाद तुम देखो, इसके बाद तो path difference लगबत सेम है, यहां जो distance होता है वह बहुत बहुत बढ़ा होता है, यहां पे sleep width ले लिए है, sleep width, लेमडा माल लिया गया, wavelength light का, wavelength of light हम ले लिए है, तो देखो light waves जो plane wave front sleep पर पड़ेंगे, तो वह sleep पर के वल ऐसे यहां तक न जाके दूर तक जाएंगे, ऐसे न जाके दूर तक जाएंगे, तो किसी odes point पर पहुँच जाएंगे, हम लोग को दिखाना है कि odes per minima बन रहा है, पहला minima, यहां तो जानगे कि center पर maxima बनेगा, तो odes per minima बनेगा, उस minima का position हम खोज रहे हैं, तो ध्यान दो बच्चों, मान लिया गया कि a से odes तक जाने का जो हमारा path है, और b से odes का जाने का जो मेरा path है, वी odes जाने का जो मेरा path है, हम देवडा मारे होगे, यहां distance नेगा, इसे इसको यहां से इसको हम लोग P नाम देते हैं, यही vp होगा, कि देखो यहां से जो रहे पहुचा, और यहां से जो रहे पहुचा होगा तो path difference है, यही path difference हो गया, यही path difference हो गया denta x, इसी denta x को vp मान लिया है, तो ध्यान देंगे बच्चों, अगर इसका श्रीट with a है, और यहां पे हम perpendicular डाल कर, इसे यह थीटा होगा, तो यह भी फिर थीटा हो जाएगा, 90 degree minus theta और theta, यह थीटा लेनी है, और इसे हम लोग lambda माईनी है, ठीक है, तो यहां से sin theta लगाओगे, तो lambda by a होगा, तो lambda बराबर हो जाएगा, a sin theta, sin theta लगाएंगे, sin theta जो होगा, वह delta x बाल यह होगा, इसे हम लोग delta x माल लिये है, तो delta x जो होगा, delta x जो होगा, वह sin theta होगे, ठीक है, अब इसी delta x को, यह जो delta x है, इसी को अब लेमडा देख रहे ही, लेमडा होगा, तो क्या मिल जाएगा, तो ध्यान दो बच्चों, अग बहुत सारे स्थी इसले होंगे यहां पी होगा यहां पर भी होगा यहां पे सींग ऑफ सती इस बेव ओंचा और सी से rulा around पर देखा वह लिए पूंचि के पांट के क्या और होगा? पूरा पाफ्ट का दिफरस प्रूंट के बीछ कि अब होगा?? पाथ डिफ्रेंस बिटिविन ए एंड सी एंड सी के लिए पाथ डिफ्रेंस क्या होगा तो लेमडा वाई टू होगा एक जस्ट बाद वाला पॉइंट को एडेस मांगो और सी के जस्ट बाद वाले पॉइंट को सी डेस मांगो और यहां से ने यहां यह बीच वालगी यह वाला क ήसे नीच वह रहा है इसका और इसका नीच वह रहा है इसके नीचे च्फेल इसकोन कि सहने वह ए जाए जाम्पल के तौर पह्पर के 100 में सोड्स है इस चहां तो पहला और पचासमा नहों मैक्सिमा नितोर तीषेंगे सब्सक्राइबगाए थोस्तुक्त रंट, तनलå । समझोए वर यहां पे सब्सक्राइब सम्सक्राइब लूद है कि यहां है यहां मानलो फिलर को सब्सक्राहथ यहां और यहां के बीच में लेम्डा होने के बाउजूद बीच वाले सभी लेम्डा वाइटू लेम्डा वाइटू देने लगे हैं और सभी एक दूसरा को गैंसील कर दिए theorist येरा माक्शी मीनिमा बन लिया हेंस हेंस इप डिल्टा एकस अगर लिव्ड हो जाए ठीक है तो फॉर्स्ट्मिनिमा हार फॉर्स्ट्मिनिमा वॉर्म्ड ऐड ऐड्स पहला मिनिमा अगए लिश्रीया कहागा कि इसे हम लुग लिखते तो सीन्स ठीटा है इसलिए ठीटा बहुत बड़ा है है पूरे को अगली द्यान से संजो में सबस्कर्बाइब निए सबका पाज़ब जीरो हो जा रहा है इसके चलते और इसंछारे जिन पडुन चलते धे गबस्के भीव डियजरता हैं सबके जलते हृत्ड conten जीआ इसा पाए हम लोग कि लेमडा लेकर देखने के बाद बीच वाला बीच में लेमडा बाइटू लेमडा बना देगा तो यहां पे बहुत ही हाइप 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 कॉंसेप्ट हम सिखें जो की मेरा इंटरफैरंस उल्टा आ गया इसे वच्चो नोट कर लोगे ठीक है इसे नो गरेखो हो है कि यहां पर हम लोग समझें कि डिफ्रेक्षम पैंटरिंस इंगल स्लीकर स्वीट डिफ्रेक्ष्षं में चैश्य Алएन में ऐस पाड़ता है और मिटिकल सेडो बदल देती है और जे पल इतने धूर यशान्ट मिनेत्स लाइंहीं यहां पुंच गया उसके दौरान बनती है और उस। Fraction Pattern में maxima, minima, maxima, minima बनता है तो जब एक single slit लिए है single slit पर आकर लाइड पर आएपर यहां पर हम भेखना diffodus कि बहुत दूर तक एक maxima बन दया जिसे हम लोग central maxima के हैं फिर तुम्हारे minima बना, फिर maxima बना, फिर minima, फिर maxima इस तरह से बना तो यहां पर जो Central Maxima हुगा उसके बारे में there is there is Central Maxima Central Maxima होगा और Maxima एक सेंटर होगा Secondary Minimarch, Alternate, Secondary Minimarch and Maximarch Maximas are formed at either side of Central Maxima Central Maxima के दोनों साइड पर Central Maxima के दोनों साइड पर Secondary Minima फिर Secondary Maxima फिर Secondary Minima फिर Secondary Maxima बनने लगा ठीक है बच्चों, फोर सेकेंडरी मैक्सिमा फोर सेकेंडरी मैक्सिमा कंडीशन हुआ मेरा कि पाक डिप्रेंड जो पी बराबर डेलिटा एक्स कहो वह एरे लेमिडा होता है और इसे भैलू हम लोग एठीटा ला दिए हैं एठीटा कैसे लाए हैं तो ध्यान दोबच्चों इधर सीधर लाइटे ही पहुचा है या परपेंडिकूलर डाल दिए इसी को डिप्रेंड रापर कदिए यहीं 되어 हो एक बहुत इम्पोटन समझना है बख्चो इसमें मीनिमा गए लिए इंटर फैरेंस उल्टा हो गया है सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें हां सब्सके Kansas City अगर मत जाते तो पास डिफ्रेंच होता है सब्सक्राइब सब्सक्राइब लेम्डा बाइटू तो ठीटा बराबरा गया कुएन प्लस वन लेम्डा बाइटू है यह इंपॉर्टेंट कॉंसेप्ट है बच्चो याद रखना होगा तो एक बीफ देते हैं कि अगर लाइट वेपस अगर लाइट वेपस जो है किसी किसी भी आपस्टाकल पर या सार एज पर पढते हैं तो उस समय वह बेंड करते हैं और ओपस्टाकल या एज के जोमेट्रिकल सादो को बदल देते हैं और उसी घट्ना को हम प्रेक्शन कहते हैं यह भाश जब हें से यहां slab सोर्स प्लाइट है यहां पर ओले ऑप्तिक्स भैलिड होता है यह तुमारा तुमस रही सभूत मैं हम बनता है वह जोमेंट्रिक रहें कने अगरा और हुल गृफाल्ट सबह बनता कि लेग Mercosn सेटों बाई डिफ्रेक्षन ध्यान पूरबक समझना तो जो में टिकल सैडों कम हो जाता है तो इसके केस के लिए औपजेट का जो साइज है वह साइज जो है औपजेट का वह कंप्रेबूल होगा बेवलेंथ लाइट के लिए डिफ्रेक्षन लाइट वेव और साउंड है और लाइड वेव का डिफ्रेक्षन इसलिए हम अब्जर्व नहीं कर पाते हैं कि उसका वेवलेंथ इतना छोटा है कि उतना छोटा एज हम लोगों उतना छोटा साइज का ऑब्जेट हमें नहीं मिल पाता है अब हम लोग आगे पॉंसेप्ट को समझेंगे ध्यान सा